हेलो फैंड स्वागत आपका मेरे यूट्यूब चैनल दे वुमी ट्रैवलर यूके 13 में कल हमने नीलकंड प्रवत की आधा ट्रैक पुरा किया था और हम आधा ट्रैक आज पुरा करेंगे तो लेट सी चालते हैं तोस्तो अब मार्ग और भी टफ हो चुका है खड़िंजा मार्ग शुरू हो गया है और आप उपड़ देख सकते हैं चट्ना में दोस्तो अभी नीलकंड प्रवत बिल्कुल लग रहा है कि हमारे सामने पे लेकिन ऐसा नहीं है यह हमारा बिल्कुल फ्राम है अभी हमें तीन किलो मेटर और पैदा चलना है अब यह आसिस भाई बताएगा आपको यह कितना ठक चुके हैं तो बहुत लगी है चलते जा रहे हैं अभी तो पास रहा है लेकिन बहुत दूर है बिल्कुल आदत खराब हो चुकिए यह आपर बोन भाई यह आपसे एक्सक्रियंस शेयर करेंगे साथ किलोमेटर चलने के बाद इनको कैसा फील हो रहा है लेकिन नीलकंड पर बद जितना करीब आ रहा है हमारी खादान कम होती जारी है और बढ़ती जारी है और यहाँ पर एक भाई जी मिल गया मैं है भाई जी आप कहां से हो बदिनाथ से आ चलो नो होगे चलोघृड चलो चलेंगे अकरिकी मस्तिक और यह वाई बता रहे हैं इन्हें काफी फूग आ पर लग चुकी है खाना खाना के लेकर आपर है वह बिलकुल सभी बात है और करनाटका के भाई हैं भी तक शुका है जहना नाम क्या आपका स्री राम नाम विनका स्रीराम करनातका से हैं, आभी ठाथ चुके हैं, और हमारे साती उपर नेरकंड पर चलेंगे, अर्मान की कृपा होगा है, देखते हैं, स्रीराम भीया आप यह बताओ, आप कितने लोग यह पाया हैं, आप तीन लोग, एक दो, मेरा एक फ्रेंट और एक फ्रेंट और साड़े साथ, आठ किलोमेटर लग बगम पैदल ट्रेक कर चुके हैं, और यह भाई कापी भूका है यहाँ पर, लो भीया, पीलो, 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 और यहाँ पर बीना खाए आगे थे, खाके आए है, और उपच गया, वो पताओ, खाना सब कुछ पैक करके आजा, नहीं तो यह भाई कापी ठक चुके हैं, और अब यहीं से वापस चले आएंगे, लगबग आठ किलोमेटर हम आ चुके हैं, चलो ठीक है भाई जी बाई, चल दे हम, नाटगा के स्रीराम भाई हमने पीछे छोड़ दिया हैं, और यह सायद इनकी ही साथी हैं, सही पैचा ना भाई, और अनन्द नारायंड जी, आप कहा तक पहुच पाई थे, ठीक है, लगबग लगबग निलकंट फूप तक यह पहुच चुके थे, तो अभी आप वापस जाओगे, ओक्य ब्रो, भाई, टेक क्यार, और दोनों करनाटकाय वाले भाई, स्रीराम और अनन्द, दोनों वाप किलोमेटर की दूरी पर हम निलकंट परवत के जड़ से, और लगबग चार हजार मीटर की हाइट पर हम पहुच चुके हैं, अभी हम लगबग साड़े आटमा किलोमेटर कवर कर चुके हैं, बिलकुल सामने पर निलकंट परवत, और काफी ठक चुके अब यहां तक, आपको यहां से पीछे का यूँ भी दिखा लेता हूं, चक्ता में देख दिए आप यांगी रास्ता पूरा पथिर ला हो चुका है, वाओ, आगे करने जारा देखिया आप, और यह बर्फ आप साप देख सकते हो, और अभी लग रहा हमें, जैसे हम जन्नत में पहुँच गी हो, साथ आट सो मेटर का रस्ता भी बच्चा हुआ यहां पे, हंडा बहुत बढ़िया है, पाँच छै पे टेंपरेचर पहुच चुका है यहां, बगल पर आप नदी को देख सकते हैं, दोस्तों, अल्मोस्ट दोसो मेटर यहां से रह गया है, जहां से यह वर्फ गिरी हुई है, और जो नील कंड परोट का जो टॉप है, वो आप उपर देख सकते हैं, अभी बादलों से ठका हुआ है, गाइज आप नीचे घास देख सकते हैं, जो बर्फ के काराण पूरी तरह से खराब हो चुकी है, बर्फ इसे पूरी तरह से जला देती है, यह देखिए, सोक चुकी है पूरी तरह से, देख सकते हैं, आप बिल्कुल खड़ी चट्टाने, यह जो पानी आप देख पा रहे हैं, यह इसी गलेशार का है, और मैं इस पे हाथ लगाने की गल्ती, अभी बिल्कुल नहीं करूंगा, 11.5-12 किलो मिटर हम पैदल ट्रैक कर चुके हैं, और अभी 44-45 मिटर की हाइट पर हैं, ऑक्सिजन लेवल काफी काम हो चुकी यहां पर, अभी हम बिल्कुल नीलकंट परवत के जड़ में पहुँच गये हैं, यह देख सकते हैं आप, और यह देख आप यह बड़े बड़े जो बोल्डर यहां पर आ रखे हैं, यह पर से चटाने टूटती हैं, फिर यह बड़े बड़े बोल्डर यहां गिट जाते हैं, यह देखिए दो भू के सेर और यहां बर्फ के अलावा और कुछ नहीं मिलता है, और अपना खाना हमने वहां पे करनाटक वाले भाय को खिला दिया था, दोस्तो 4700, 4700 मिटर की हाइट पर अभी हम हैं, और अभी बिलकुल बुरी तरह से हम ठक चुके हैं, देख सकते हैं आप, और यह रास्ता आप देख सकते हैं कि कोई रास्ता नहीं है, बस हम पहाड पर चड़ रहे हैं, दोस्तों अभी हमें 5000 मेटर की हाइट पर, लगबग आज हम 12 किलो मेटर चले हैं, और अब आप यह देख सकते हैं 5000 मेटर से उपर, अब यह सिर्फ बर्फी बर्फ है यहां पर, इससे उपर जाना उपर सिर्फ खत रही है, यह देख सकते हैं आप, बर्फ है और फिट चटान है, दोस्तों वीडियो पसंद आयो तो लाइक, सियर और सब्सक्राइब जरूर कीजेगा, मिलते हैं नई वीडियो में तब तक ले, जय हिं जय भारत जय होत रहाँ है।